नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबर तिहाड़ जेल में बंद Manish Sisodia को लेकर सामने आ रही है। दरअसल Manish Sisodia की तबीयत कुछ बिगड़ती हुई नजर आई, जिसके बाद बीते दिन उन्हें अस्पताल ले जाया गया। दरअसल जानकारी के अनुसार बता दें कि दिल्ली आबकारी नीति मामले में जेल में बंद आम आदमी पार्टी के नेता Manish Sisodia को मंगलवार को एलएनजेपी अस्पताल में लाया गया। बताया जा रहा है कि आर्थोपेडिक की समस्या की वजह से उन्हें अस्पताल लाया गया है। बताया गया है कि सिसोदिया को मंगलवार सुबह करीब 11 बजे एलएनजेपी लाया गया। उन्हें कुछ आर्थोपेडिक समस्याएं थी, जिसके इलाज और परामर्श के लिए उन्हें वहां पर लाया गया। गौरतलब है, दिल्ली की एक अदालत ने बीते बुधवार को पूर्व उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia की न्यायिक हिरासत 20 जनवरी तक बढ़ा दी थी। इससे पहले कथित शराब घोटाले मामले में सीबीआई और ईडी अधिकारी यहां पर उनके खिलाफ जांच कर रहे थे, कई सबूत इकट्ठा करते हुए नजर आ रहे थे और कई बार उनकी जमानत याचिका को खारिज किया गया। लेकिन जिस तरीके से आ, आपको बता दें कि Manish Sisodia तिहाड़ जेल से बाहर या तो सुनवाई के वक्त पर ही आए हैं या दो बार अपनी पत्नी से मुलाकात करने आए थे, क्योंकि वो भी कई कारणों की वजह से बीमार चल रही थी, जिस वजह से Manish Sisodia को अंतरिम जमानत दी गई थी। ऐसे में एक बार फिर तिहाड़ जेल से बाहर आए और तिहाड़ जेल से सीधा बाहर आते ही वो अस्पताल में चले गए, क्योंकि यहाँ पर उनके स्वास्थ्य बिगड़ने की बात कही गई और कुछ जांच को लेकर आर्थोपेडिक समस्याएं थी उन्हें, उसके इलाज के लिए यहाँ पर वो अस्पताल में लाए गए। लेकिन अब सारी चीज़ें यहाँ पर टिकी हुई हैं कि आखिरकार 20 जनवरी को क्या होगा। न्यायिक हिरासत उनकी बढ़ा दी जाती है, अंतरिम जमानत की मांग Manish Sisodia करते हुए नजर आते हैं, लेकिन कोर्ट उनको राहत देता हुआ नहीं दिखाई देता। अब देखना होगा कि क्या Manish Sisodia को 20 जनवरी को राहत मिलती है या नहीं।